दोस्तों, आज हम बात करेंगे सुंदरगढ़ जिला के बारे में, जो अपने ऐतिहासिक, सांस्कृतिक और प्राकृतिक महत्व के लिए जाना जाता है। यहाँ पर्यटन के लिहाज से बहुत से खूबसूरत स्थल मौजूद है, जहाँ साल भर पर्यटकों का आना जाना लगा रहता है। सुंदरगढ़ के अंतर्गत आने वाले क्षेत्र वन्य और खनिज संपदा से भरमार है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजय और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel travel carnival. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको मैं सुंदरगढ़ जिला की 10 प्रमुख पर्यटन स्थान के बारे में बताऊंगा। बने रहो हमारे साथ वीडियो के एंड तक, क्योंकि आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। दोस्तों, आप हमारे चैनल में पहली बार वीडियो देखना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल जरूर सेट कर लें और वीडियो पसंद आए तो कमेंट, लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं सुंदरगढ़ में घूमने की खास जगहों के बारे में। नंबर 1 पर है Tensahillstation. Sundergarh भ्रमण की शुरुआत आप यहाँ के टेंसाहिलस्टेशन से कर सकते हैं। टेंसा सुंदरगढ़ जिले के अंतर्गत एक मुख्य नगर है, जो टेंसा पहाड़ियों के आसपास बसा है। ये स्थल समुद्र सतह से लगभग 3780 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यहाँ का मौसम साल भर खुशनुमा बना रहता है। यही वजह है कि यहाँ पर्यटकों को आना बहुत ही पसंद है। खासकर गर्मियों के दौरान ये सैलानियों को काफ़ी ज़्यादा आकर्षित करता है। यहाँ आप घने जंगलों और घुमावदार पहाड़ियों के शानदार दृश्य का आनंद ले सकते हैं। एक खूबसूरत पिकनिक स्पॉट भी है, जहाँ वीकेंड पर स्थानीय के साथ साथ दूर दराज से पर्यटक मौज मस्ती करने के लिए आते हैं। नंबर 2 पर आता है Sarafgarh dam and eco tourism complex. ये स्थान सुंदरगढ़ जिला की लेपरीपुरा तहसील अंतर्गत बंधुनीझरी गांव में स्थित है और 7 एकड़ में फैला है। Sarafgarh eco village and nature camp शांत वातावरण, प्राकृतिक सुंदरता और शांति के लिए बहुत प्रसिद्ध है। ये सुंदरगढ़ से 40 किलोमीटर दूर है। निकटतम रेलवे स्टेशन झारसुगुड़ा है, जो 37 किलोमीटर दूर है। सरफगढ़ नेचर कैंप साल मिश्रित वन के साथ प्राचीन शुष्क पर्णमोची जंगलों से घिरा हुआ है और पास के रिजर्व वन तेंदुए, हाथियों, जंगली सुअर, हिरण आदि के लिए उत्कृष्ट निवास स्थान है। नेचर कैंप स्थल सरफगढ़ जलाशय से घिरा हुआ है, जो हजारों को आकर्षित करता है। इको टूरिस्ट मुसाफिर पिकनिक स्पॉट में ट्रैकिंग के लिए जा सकते हैं और सरफगढ़ जलाशय के तट पर सुंदर परिदृश्य का आनंद ले सकते हैं।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों नंबर 3 की ओर। आप चाहें तो सुंदरगढ़ के खंडाधार जलप्रपात की सैर का भी प्लान बना सकते हैं। खंडाधार वाटरफॉल राउरकेला से 104 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ये भारत की चुनिंदा सबसे ऊंचे जलप्रपात में गिना जाता है, जिसका पानी चट्टानी सफर तय कर 244 मीटर की ऊंचाई से गिरता है। एक अद्भुत जलप्रपात है जिसकी ऊंचाई आगंतुकों को काफ़ी ज़्यादा रोमांचित करती है। खासकर मानसून के दौरान यहाँ की खूबसूरती देखने लायक होती है। एक शानदार अनुभव के लिए आप यहाँ आ सकते हैं। नंबर 4 पर आप जा सकते हैं Mirikhoj waterfall. Mirikhoj waterfall Sundargarh के खूबसूरत झरनों में गिना जाता है, जहां सैलानी ज़्यादा आना पसंद करते हैं। ये वाटरफॉल राउरकेला से लगभग 114 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। खासकर मानसून के दौरान यहाँ की खूबसूरती कई गुना बढ़ जाती है। ये एक विशाल झरना है जहाँ पानी 100 फीट की ऊंचाई से गिरता है। ये राज्य के उन अज्ञात स्थलों में भी शामिल है जिसके बारे में अधिकांश पर्यटकों को पता ही नहीं। ये जलप्रपात टोड़ानाल के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ के आसपास के दृश्य काफ़ी खूबसूरत है। कुछ रिफ्रेशिंग एहसास के लिए आप यहाँ आ सकते हैं। नंबर 5 पर आप जा सकते हैं मंदिरा डैम। राउरकेला के पर्यटन स्थलों में मंदिरा डैम सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। इस बांध का निर्माण हीराकुद प्रोजेक्ट अथॉरिटी द्वारा 1957 से 1959 के बीच किया गया था। ये डैम जिस जगह पर बना है बेहद खूबसूरत है। यहीं पर शंख नदी तंग घाटियों में प्रवेश करती है। साथ ही पहाड़ियों से घिरे होने के कारण इस जगह की खूबसूरती और भी बढ़ जाती है। यहाँ पर एक बड़ा सा जलाशय भी है जिसका इस्तेमाल मत्स्य पालन के लिए किया जाता है। अगर आप चाहें तो जलाशय में बोट राइड का भी आनंद उठा सकते हैं। साथ ही आप यहाँ फिशिंग का भी लुत्फ ले सकते हैं। चलिए दोस्तों नंबर 6 पर जल्दी से जान लेते हैं पितामहल डैम के बारे में। ये डैम राउरकेला शहर से 23 किलोमीटर की दूरी पर उलुंडा गांव के पास स्थित है। पितामहल नदी पर बने इस बांध ने 1978 में काम करना शुरू किया था। इस बांध की कुल लंबाई 660 मीटर है और इसकी सबसे ज़्यादा ऊंचाई 25 मीटर है। बांध के पास देखभाल के लिए एक बंगला है जिसका रख रखाव सिंचाई विभाग द्वारा किया जाता है। इस स्थान की प्राकृतिक खूबसूरती को देखकर यहाँ आने वाले पर्यटक मंत्रमुग्ध हुए बिना नहीं रह सकते हैं। आज के इस भागदौड़ भरी जिंदगी में बांध का ठंड मौसम और आसपास का खूबसूरत नज़ारा आपको सुकून पहुंचाएगा। नंबर 7 पर है Darjing नंबर 7 पर है Darjing पिकनिक स्पॉट। Sundergarh के पर्यटन श्रृंखला में Darjing की सैर का प्लान बना सकते हैं। ये Sundergarh जिले में स्थित एक खूबसूरत पिकनिक स्पॉट है, जहां वीकेंड पर स्थानीय के साथ साथ दूर दराज के पर्यटक आना पसंद करते हैं। ये स्थल यहाँ की ब्राह्मणी नदी के किनारे स्थित है। ये नदी इस हरे भरे स्थल की खूबसूरती पर चार चांद लगाने का काम करती है। आप यहाँ ट्रैकिंग और फिशिंग का भी रोमांच भरा अनुभव ले सकते हैं। आप चाहें तो ब्राह्मणी नदी के स्वच्छ जल में स्नान भी कर सकते हैं। मानसून के दौरान इस नदी का जल स्तर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, इसलिए अपनी सुरक्षा का पूरा ध्यान रखें। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और नेचुरल एटमॉस्फेयर से हटकर कुछ धार्मिक स्थानों के बारे में जान लेते हैं। और नंबर 8 पर आता है Vedavyasa. Vedavyasa में बड़ी संख्या में पर्यटक आते हैं। इस खूबसूरत स्थान का महत्व तीर्थ के रूप में है। ये उस स्थान पर स्थित है जहाँ पर कोयल, शंख और सरस्वती नदी का पानी आपस में आकर मिलते हैं। इस कारण इस स्थान को त्रिधारा संगम के नाम से भी जाना जाता है। राउरकेला से 9 किलोमीटर की दूरी पर इस जगह का विशेष ऐतिहासिक महत्व है। शिक्षा का गुरुकुल और वैदिक आश्रम व्यवस्था इस स्थान की खासियत है। पौराणिक कथाओं की माने तो महान महर्षि व्यास ने इस स्थान पर महाभारत की रचना की थी। इस जगह को घूमने के दौरान आप व्यास गुम्फा का भी भ्रमण कर सकते हैं। गुम्फा तक पहुंचने के लिए आपको नाव का सहारा लेना पड़ेगा। पूरे साल के दौरान कभी भी Vedavyasa का भ्रमण किया जा सकता है। नंबर 9 पर आता है हनुमान वाटिका। हनुमान जी को समर्पित हनुमान वाटिका एक खूबसूरत मंदिर है। मंदिर का गार्डन करीब 13 एकड़ भूभाग में फैला हुआ है। मंदिर की खासियत यहाँ के हनुमान जी का प्रतिमा है, जो कि एशिया में सबसे बड़ी है। श्री लक्ष्मण स्वामी द्वारा बनवाई गई इस प्रतिमा की ऊंचाई करीब 75 फीट है। इसके अलावा गार्डन में एक विशाल खूबसूरत मंदिर परिसर भी है। साथ ही गार्डन में बाट मंगला मंदिर, मानस परायण सारला, विनायक मंदिर आदि दूसरे तीर्थ स्थल भी है। गार्डन का वातावरण काफ़ी निर्मल है, जिसे बड़ी संख्या में पर्यटक इसकी ओर खींचे चले आते हैं। मंदिर परिसर में कई त्योहार भी धूमधाम से मनाए जाते हैं। इनमें शिवरात्रि और रथ यात्रा का विशेष महत्व है, क्योंकि इसका आयोजन बड़े पैमाने पर किया जाता है। नंबर 10 पर है राउरकेला का प्रसिद्ध माँ वैष्णो देवी मंदिर। देवी काली, देवी सरस्वती और देवी लक्ष्मी को समर्पित ये मंदिर एक खूबसूरत पहाड़ी पर बना हुआ है। इन देवी की मूर्तियों को सन 2000 में पहाड़ी पर पाया गया था और मंदिर का निर्माण कार्य 2003 के अंत में पूरा किया गया था। साथ ही पूजा के लिए मंदिर के अंदर इन मूर्तियों को रखा गया था। इस मंदिर को इस मंदिर को जम्मू के वैष्णो देवी मंदिर के प्रतिरूप के तौर पर बनाया गया था। इस मंदिर के पास ही देवी दुर्गा का एक प्रसिद्ध मंदिर है। माँ वैष्णो देवी आने वाले पर्यटक दुर्गा के मंदिर में भी दर्शन के लिए जाते हैं। माँ वैष्णो देवी मंदिर में नवरात्रि का त्यौहार बड़े स्तर पर मनाया जाता है।